Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज आपके साथ जो टॉपिक लेकर बैठी हूँ ना, मुझे पर्सनली ऐसा फील होता है यूट्यूब को इस टॉपिक की बहुत ज़रूरत है। बहुत सारे यूट्यूबर्स और बहुत सारे इन्फ्लुएंसर इस टॉपिक पर वीडियो बनाएं, प्रॉपर पूरा डिटेल में बनाएं। मेरा मन तो यही है, मेरा मानना यही है, क्योंकि ये एक हवा की तरह बह रहा है। Facial razor यूज करना, मतलब लोगों को लगता है Facial Razor यूज करना बहुत ही अमेजिंग है, सभी यूट्यूबर कर रहे हैं तो चलो हम भी करते हैं। गाइस ये वीडियो ना आप ही के लिए है जो सोच रहे हैं कि फेशियल रेज़र अब हम यूज करना शुरू करते हैं। सॉरी अगर मैं लेट हो गई हूँ ये वीडियो आप तक पहुँचाने के लिए, because मुझे पता है कई लोगों को फेशियल रेज़र यूज करने के बाद मतलब महसूस होता है कि काश हमने ये गलती ना करी होती। तो गाइज़ जो फेशियल रेज़र होते हैं इनके आपको पहले मैं बेनिफिट बता दी, क्योंकि बेनिफिट जानना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो सबसे पहले बेनिफिट बताते हैं। बेनिफिट तो वैसे आपने बहुत सारे लोगों के मुँह से सुने होंगे, तो बेनिफिट थोड़े हम भी बता देते हैं। आपको आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगी, बेबी सॉफ्ट लगेगी, और ऐसा स्किन का कलर ना आपने पहले नहीं देखा होगा अपना, जितना क्लियर आपको फेशियल रेज़र से अपने बाल रिमूव करने के बाद दिखेगा। आपके कलर की जो पिगमेंटेशन होती है ना वो एकदम हट जाती है, डेड स्किन आपकी रिमूव हो जाती है, तो आपकी स्किन इतनी सॉफ्ट लगती है, मतलब बहुत प्यारी लगती है। तो ये इनके बेनिफिट्स हैं कि आपको वो आपने फील नहीं करा होगा लाइफ में, जो आप पहली बार जब सेविंग करेंगे तब आप फील करेंगे। फेशियल रेज़र कौन से होते हैं मैं आपको यहाँ पर पिक दे दूंगी, आप देख लीजिए। इस टाइप के होते हैं फेशियल रेज़र, जिन्हें नहीं पता है। तो ये यूज करना क्यों साइड इफेक्ट में आता है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। गाइज आप लोग ना मोस्टली कमेंट्स करते हो, मैंने देखा है अदर्स अदर्स वीडियोस में जो इस सेविंग से रिलेटेड होती हैं, आप कमेंट करके पूछते हैं कि इसके बाद हार्ड बाल आते हैं या नहीं आते हैं, और जो ग्रोथ होती है हेयर ग्रोथ उसमें क्या फ़र्क पड़ता है। वेट अ मिनट में एसी बंद कर लूँ। <clears throat> तो मैं कह रही थी हाँ, हेयर ग्रोथ में क्या फ़र्क पड़ता है, और मतलब इस टाइप के बहुत सारे आपके क्वेश्चंस होते हैं, तो आज मैं आपको आंसर देती हूँ। सबसे पहली चीज़, अगर आपको कोई चीज़ यूज करनी है तो आप थोड़ी सी यूज करके देखिए। अगर आपको फेशियल रेज़र अपना इस्तेमाल करना है तो आप अपर लिप में यूज करिए, क्योंकि अपर लिप क्या होता है हम लोग बनाते ही बनाते हैं। तो मैं फेशियल रेज़र यूज करती हूँ, बट पूरे फेस में मैंने आज तक नहीं करा। दो साल हो गए मुझे यूट्यूब में आए हुए, और मैंने इतनी वीडियोज़ देखी है ना, मतलब हज़ारों वीडियोस देखी होंगी जो फेशियल रेज़र को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, कहते हैं कि फेशियल रेज़र बहुत अच्छे होते हैं। मे बी उनके लिए अच्छे होते हैं because उनका काम है, वो यूट्यूब में रेगुलर आते हैं, उन्हें बहुत अच्छे से प्रिपेयर होकर अपनी सेल्फ को दिखाना होता है, तो उनको अपने फेस के लिए वो ज़रूरी है, उनकी स्किन फ्लॉलेस दिखेगी तभी तो उनका काम और ज़्यादा ग्रो करेगा। तो आप वो चीज़ समझो, उनके लिए वो नीडफुल है फेशियल रेज़र यूज करना, बट आपके लिए वो नीडफुल है या नहीं है ये आपको डिसाइड करना है। इसके साइड इफेक्ट में यह आता है कि जब आप अपर लिप के अपने हेयर रिमूव करते हैं रेज़र से, तो आप ना एक महीने रेज़र को इस्तेमाल करके देखिए, आपको हर हफ्ते यूज करना पड़ेगा रेज़र, जो कि सबसे बड़ी सरदर्द की बात है। अभी हम लोगों का क्या होता है, मैं जैसे यूट्यूबर हूँ, ठीक है, मेरा बाहर आना जाना बहुत कम है, तो मेरा क्या है, जब मुझे वीडियो बनानी होती है तब मैं अपने अपर लिप कर लेती हूँ, आईब्रो बनवानी होती है या कई बार खुद बना लेती हूँ, कई बार पार्लर चली जाती हूँ। बट जो डेली ऑफिस जाते हैं, जिन्हें डेली लोगों को फेस करना है, अगर वो फेशियल रेजर यूज कर देंगे अपने फेस में तो रियली आप सच मानिए आपको हर तीसरे चौथे पाँचवें दिन फेस में रेजर यूज करना पड़ेगा, बिकॉज आपको खुद अच्छा नहीं लगेगा। क्योंकि जब आप एक अच्छी चीज़ देख लेते हो ना कि आपकी स्किन इतनी सॉफ्ट हो जाती है, इतनी स्मूथ हो जाती है रेजर यूज करने के बाद, उसके बाद जब आपको बाल वो दिखेंगे ना आते हुए, वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आएंगे। और यस गाइज, जो हेयर ग्रोथ होती है ना वो जल्दी जल्दी इसलिए होनी शुरू होती है जब हम वैक्स करवाते हैं ना तो हमारे जो बाल उखड़ते हैं ना वो अंदर से उखड़ते हैं, और जब हम सेविंग करते हैं तो हम जस्ट ऊपर की करते हैं, तो जल्दी जल्दी यहाँ से हेयर ग्रोथ होती है तो बाल जल्दी जल्दी आएंगे। तो आपको सेविंग भी जल्दी करनी पड़ेगी, आपको टाइम देना पड़ेगा, हर तीसरे चौथे दिन आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आप वीकली भी सोचेंगे हर सैटरडे संडे, तो यार आप समझो बहुत डिफिकल्ट टास्क है। और दूसरी चीज़ ये है, अगर आप फिर भी आप करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप सेविंग करें, आप ट्राई करना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी अपर लिप में करके देखिए, आपको यहाँ खुद फील होगा कि यहाँ पर ना आपकी स्किन हार्ड हो गई है। अब मैं अपर लिप में सेविंग करती हूँ तो मुझे पता है मेरी ये वाली जो यहाँ का एरिया है ना, मैं इस तरीके से टच कर रही हूँ ना तो ये हार्ड फील हो रहा है, यहाँ पे टच कर रही हूँ ना हार्ड नहीं है, यहाँ बहुत सॉफ्ट है और ये चीज़ हार्ड है। हेयर जो हमारे होते हैं फेस हेयर, तो ये भी हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं यार, पिंपल वगैरह होने से बचाते हैं। तो जो ये चीज़ क्रिएट करी गई है ये ख़राब नहीं हो सकती है, ये चीज़ अच्छी है, ये हमारी स्किन को बचाते हैं पिंपल वगैरह होने से। और अगर आपके फेस में पिंपल वगैरह है तो आपको तो सेविंग करनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो ना और ज़्यादा आपके लिए हार्मफुल हो सकता है रेजर यूज करना। और सेकेंड चीज़ ये है, आप सस्ते रेजर यूज करें, महंगे रेजर यूज करें, हेयर ग्रोथ वैसे ही होगी जैसे वो होनी है। बस ये है थोड़े महंगे रेजर आप जब यूज करते हैं तो उसमें थोड़ी सी वैरायटी मिल जाती है। जैसे जो सस्ते रेजर होते हैं वो बिल्कुल ब्लेड की तरह होते हैं, और जो महंगे रेजर होते हैं वो जिगजैग मोड में होते हैं, तो वो जिगजैग होने के कारण आपको कट लगने के चांसेस कम होते हैं, हेयर अच्छी तरीके से एक बारी में ही कट ऑफ हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं और कोई फ़र्क नहीं है सस्ते महंगे रेज़र में। और साइड इफ़ेक्ट मैंने आपको शायद बता ही दिया अच्छे से, आप समझिए उस चीज़ को। जो हम यूट्यूबर्स होते हैं, जो इंस्टाग्राम आप इन्फ्लुएंसर वगैरह को देखते हैं, तो गाइज़ उनका वो रेगुलर का काम है, उन्हें रेगुलर यूट्यूब में बहुत अच्छे से वेल मैनेज्ड होकर दिखना है, उन्हें अच्छा दिखना है, तो इसलिए वो रेज़र यूज करते हैं। जो भी चीज़ वो आपको दिखा रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वो ख़रीदनी ही ख़रीदनी है, आपके लिए वो बेनिफिशियल ही होगी। ये आपको देखना है ये आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। तो मैं तो अभी तक फेशियल रेजर यूज नहीं करी हूँ और मैं इन फ्यूचर भी नहीं करने वाली हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। हाँ, मैं अपर लिप में यूज करती हूँ, आईब्रो में यूज करती हूँ, तो वो मैं करती हूँ, बट मैं फेस में नहीं यूज करती हूँ। और मैं आपको ये बोलूँगी यार ब्लीच वगैरह कर लिया करो, तीन चार महीने में एक बार ब्लीच कर लो, इनफ होता है। और अपने फेशियल हेयर से इतना मत भागो यार, बस ये एक टाइप का ना ट्रेंड चलता है कि ये चीज़ बुरी है तो वो चीज़ बुरी हो जाती है। अब आप ये देखो कि हेयर का ट्रेंड आया था, हेयर कलर करने का, सबने करा, सबने हेयर कलर करा और मैंने नहीं करा। मैंने अभी तक अपने हेयर में कोई कलर नहीं करवा रखा है, मेरे बाल ब्लैक हैं, हेयर कट वगैरह करवाती रहती हूँ अलग अलग टाइप का, बट मैं हेयर कलर नहीं कर रही हूँ। आपको पता है लोग हेयर कलर करवा लेते हैं और जानकारी उनको देता है नहीं कोई अच्छे से। हेयर कलर कराने के बाद कितने सारे ट्रीटमेंट लेने पड़ते हैं यार, हेयर स्पा करवा करवाओ, हेयर ऑयलिंग करवा के कुछ हीट वगैरह का वो करवाते, पता नहीं मतलब बहुत कुछ होता है। हेयर कलर करवाने के बाद भी बहुत सारे उनके ट्रीटमेंट चालू रहते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, और अगर आप वो नहीं लेते हो तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप समझिए। रिबॉन्डिंग का चला था एक बार बीच में, तो ये सारे जो ट्रेंड चलते हैं ये तो चलते ही रहेंगे, बट आपको कौन सा ट्रेंड फॉलो करना है ये आप ध्यान से करिए। और फेशियल रेज़र के लिए मैं आपको यही राय दूंगी अपनी कि अगर आपको फिर भी ट्राई करना है तो अपर लिप से स्टार्ट करिए, डायरेक्ट फेस में रेज़र मत मारिए, आप बहुत परेशान हो जाएंगे एक टाइम आने पर, लिटरली बहुत परेशान हो जाएंगे। इससे अच्छा ये है कि आप ब्लीच करिए, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो तीन से चार महीने में आपको एक बार करना पड़ेगा। अगर आपके बहुत ज़्यादा बाल हैं तब की बात कर रही हूँ, अगर आपके थोड़े बहुत बाल हैं इट्स फाइन यार, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, आप अपनी स्किन से प्यार करिए, इट्स इनफ. कोई फेशियल रेजर यूज करने की ज़रूरत नहीं है। वो लास्ट में एट द एंड आप ही परेशान, मैं कई बार पता है अपने अपर लिप करने में परेशान हो जाती हूँ, मुझे लगता है क्यों करे मैंने मैंने स्टार्ट ही क्यों करा, बट फिर ठीक है थोड़ा सा फ्लॉलेस दिखता है, it's fine, but full face का मैं कभी नहीं करूँगी। वो पता है लड़कों के जैसे बाल दिखने लगते हैं जब बाल आते हैं, मैंने अपने फ्रेंड्स के देखे हैं, वो लोग रेजर यूज करती हैं बेचारी, और मुझे बार बार ये कहती है इसको हटाने का कुछ बता यार, क्या करे ये बंद हो जाए आना। और एक तो डॉक्टर के पास गई भी हुई है बेचारी, क्योंकि उसको क्या हो रहा था पहले इतने हेयर ग्रोथ का नहीं था, आ, वो ना हर महीने करती थी पहले सेविंग वगैरह, उसके बाद हफ्ता हो गया और अब तो उसको तीसरे चौथे दिन करना पड़ रहा था। तो वो शायद कुछ लेज़र ट्रीटमेंट वगैरह कर रही है अपने हेयर को लेकर, अब पता नहीं जो भी होगा वो मुझे बताएगी तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो बस आज की वीडियो तो बस यही थी, आपको बस बताना था इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, तो आप समझ गए होंगे आई होप. ये चीज़ यूट्यूब में शायद ही कुछ एक लोगों ने क्लियर करी हो तो करी हो, बट सब यही सजेस्ट करते हैं कि आप फेशियल रेजर यूज करिए, आपको स्किन फ्लॉलेस मिलेगी, साइड इफेक्ट्स कोई नहीं बताता है। तो गाइस प्लीज़ समझिए ये आपकी स्किन है, आपको अपने हिसाब से यूज करने हैं प्रोडक्ट अपने फेस पर, ये ट्रेंड के साथ मत चलिए, ये आपको हार्मफुल भी रह सकते हैं आपकी स्किन के लिए। तो अपने अकॉर्डिंग जो करना है आप करिए और हैप्पी रहिए और अपनी स्किन से प्यार करिए यार, बाहर में जाए दुनिया, आपको अपनी स्किन से प्यार होना चाहिए, दैट्स इनफ. तो बस गाइस यही थी आज की वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, और जल्दी मिलती हूँ एक अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, love you. अच्छा गाइज मुझे एक और बात याद आई मेरी फ्रेंड की, मैं आपको वो शेयर कर देती हूँ। वो ना अपने पाँव में ना रेजर यूज करती थी इस टाइप का, मैं आपके लिए यहाँ पर फोटो मेंशन कर देती हूँ। तो उसने मुझे बताया था तीसरे चौथे दिन जब उसकी हेयर ग्रोथ आनी शुरू हो जाती है तो वो जीन्स नहीं पहन पाती है। तो गाइज ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि आपके जो पहले के बाल है ना, बेबी सॉफ्ट बाल है जिनको आप निकालने वाले हो, हमेशा वैसे बाल आएंगे, ये चीज़ नहीं हो सकता है।
हल्के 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 वो हार्ड होने शुरू हो जाते हैं। अगर आप ये वाला रेजर यूज करते हैं या फिर आप ये वाला रेजर यूज करते हैं तो वो हल्के हल्के हेयर में फ़र्क पड़ेगा। जब आप छेड़खानी करेंगे अपनी बॉडी से तो फ़र्क तो पड़ेगा यार, वो पहले जैसे तो नहीं रहेंगे ना। तो मुझे आपके साथ ये भी डिस्कस करना था, मैंने आपको बता दिया। तो आप ये रेजर यूज करें चाहे फिर ये रेजर यूज करें, आपके हेयर में फ़र्क पड़ेगा। बट बॉडी के इनर पार्ट की बात अलग होती है और जो ये फेस होता है इसकी बात अलग होती है। इसमें आप अपने हार्ड हेयर लेकर ऐसे घूमेंगे तो आपको खुद अच्छा फील नहीं होगा। और अभी जो हमारे बाल हैं ना, ये इतने विजिबल नहीं होते हैं बिकॉज ये सॉफ्ट होते हैं, तो ये स्किन में आराम से ऐसे बैठ जाते हैं। बट जब आपके हार्ड हेयर आने लगेंगे ना, वो उखड़े उखड़े खड़े खड़े से दिखेंगे, वो चुभेंगे आपको, वो इरिटेट करेंगे। तो उस चीज़ को समझिए। और आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताना आप लोगों को मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी या नहीं लगी, आप लोग फेशियल रेजर यूज करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं। तो जल्दी मिलती हूँ एक अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, love you.